अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, स्वागत है आपका Erambridalboutique में। आज मैं आपको bailing palazzo बताने वाली हूँ, जिसको अफगानी शलवार, अफगानी प्लाजो के नाम से भी जानते हैं। इसकी आज हम लोग कटिंग स्टिचिंग सीखेंगे। ये देखिए, इसका जो फैब्रिक होगा वो 2 मीटर होगा और इसको 4 फोल्ड में कर लेंगे। और जो बंद वाला साइड होगा वो अपने साइड रखना है, जो ओपन वाला होगा दूसरी साइड रखना है। ऊपर एक मार्क कर लेंगे कपड़े को बराबर करने के लिए। यहाँ पे लेंथ ले लेंगे, मेरी लेंथ है जो वो 39 इंची है। इसमें कोई भी लूजिंग या कोई भी मार्जिन ऐड नहीं करेंगे। यहाँ पे ये देखिए, ये मेरी जो पट्टी आएगी नीचे वो 1.5 इंच की आएगी और जो ऊपर जो फैब्रिक मुड़ेगा वो भी 1.5 इंच का होगा। इस वजह से इसमें कोई भी मार्जिन ऐड नहीं करना है। यहाँ पे मैंने अपना वेस्ट ले लिया, जो वेस्ट है मेरा वो 11 इंची है। आपका जो भी वेस्ट हो उसमें 4 इंची ऐड करके और 4 से डिवाइड कर लीजिएगा। यहाँ पे जो मेरा आसन आएगा वो 13 इंच पे है। अब ये मैं 16 इंच रखूँगी और 2 इंच इसमें क्रोच एरिया के लिए रखूँगी। अब जो क्रोच एरिया है और जो ऊपर वाला है निशान उसको एक सीधा कर लेंगे। अब यहाँ पे क्रोच एरिया बना देंगे। अब जो नीचे मोहरी होगी उसको भी 16 इंच रखेंगे। जो ऊपर का जितना लेंगे उतना ही नीचे का लेंगे। तो यहाँ से एक मार्क कर लेंगे दोनों को मिला के और कोई मार्जिन भी नहीं लेंगे। अब इसको कट कर लेंगे। यहाँ पे ये मेरा पीस कट हो गया है और जो आपका जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है वो नीचे बॉटम पे आ जाएगा। अब इसको ओपन कर लेंगे। अब ऐसे ही ओपन करके और जो दोनों साइड हैं उस पर सिलाई कर देंगे। यहाँ पे ये सिलाई कर देंगे।
ऐसे ही दूसरी आसन की तरफ भी सिलाई कर लेंगे। अब इसको ओपन कर लेंगे। ये देखिए मेरा कुछ ऐसे आएगा। और ऊपर की ओर हाफ मार्जिन लेते हुए सिलाई कर देंगे इलास्टिक डालने के लिए। यहाँ पे ये मेरी सिलाई हो गई है। अब इलास्टिक ले लेंगे। आपका जिस हिसाब से वेस्ट होगा उसी के अकॉर्डिंग रखना है। उसमें 3 इंची कम कर देंगे। इलास्टिक को अच्छे से पक्का कर लेंगे। अब यहाँ पे इलास्टिक डाल लेंगे। इसको ऐसे फोल्ड करके अब इस पर सिलाई कर लेंगे। सिलाई एकदम साइड में करना है, इलास्टिक के ऊपर ना आए, इस चीज़ का ध्यान रखें।
यहाँ पे ये मेरी सिलाई हो गई है। अब जो आपका आसन होगा दोनों आसन के साइड पकड़ के और उसको खींच लेंगे अच्छे से, जिसमें इलास्टिक जो है अच्छे से बैठ जाए। अब इसके ऊपर एक सिलाई कर देंगे। इलास्टिक को खींचते हुए सिलाई करेंगे और पीछे की तरफ भी पकड़ के खींच लेंगे और ऐसे इलास्टिक पे सिलाई कर देंगे, जिसमें इलास्टिक में ज़रा सा भी झोल ना आए। यहाँ पे ये सिलाई हो गई है। अब इसके ये मोहरी बनाएंगे। दोनों फैब्रिक को पकड़ते हुए बीच सेंटर पे एक कट लगाएंगे। जितनी प्लेटें एक साइड पे आए उतनी ही दूसरी साइड पे आए। यहाँ पे हाफ इंच का मार्जिन छोड़ते हुए और हाफ हाफ इंच पे हम लोग प्लेटें डाल लेंगे। और जो आपकी प्लेट की जो गहरान होगी वो भी हाफ इंच होगी, आप ज़्यादा भी ले सकते हैं। अब यहाँ पे सिलाई कर लेंगे। अब जो भी आपकी मोहरी होगी उसको नाप लेंगे। यहाँ पे 14 इंच है। अब इतनी हमें पट्टी भी रखनी है, उसमें 1 इंच ही ऐड कर देंगे। और जो आपकी ब्रॉड है वो 4 इंच है।
अब जो आपकी शलवार है उसको उल्टी करके और जो है जो आपकी पट्टी है उसको सीधी लगाएंगे, यानी कि आपका जो उल्टा साइड होगा उसको रखेंगे और जो आपकी पट्टी का सीधा साइड होगा उसको रख के और इस पर आधा इंच छोड़ के सिलाई कर देंगे। अब इसको सीधी की तरफ कर लेंगे और यहाँ पे एक लेस अटैच कर देंगे। आप चाहें तो अटैच करें या आप चाहें तो ना करें। अब हाफ इंची का मार्जिन लेते हुए, यानी कि हाफ इंच अंदर फोल्ड करते हुए पट्टी में, और यहाँ पे लेस एक अटैच कर देंगे। ऐसे ही दूसरी साइड पे भी सिलाई कर लेंगे। और जो भी आपका एक्स्ट्रा फैब्रिक होगा उसको कट कर लीजिएगा। ऐसे ही हम लोग दूसरी भी मोहरी तैयार कर लेंगे। ये देखिए मैंने ऐसे ही दूसरी मोहरी तैयार कर ली है। अब यहाँ पे हाफ इंच का मार्जिन छोड़ते हुए सिलाई कर लेंगे। यहाँ पे पहले अच्छे से पक्का कर लेंगे, उसके बाद सिलाई कर लेंगे। आपको ये फैब्रिक खींचते हुए सिलाई करनी है।
यहाँ पे ये मेरा bailing palazzo रेडी हो गया है, जिसे अफगानी शलवार बोलते हैं। I hope आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो। अल्लाह हाफिज़।